हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर के उपमंडल नादौन के रहने वाले स्वास्थ्य विभाग से सेवानिवृत्त चिकित्सक ने अपनी पत्नी की अंतिम इच्छा को पूरा करते हुए सरकार को वारिस बनाकर अपनी करोड़ों की संपत्ति सरकार के ही नाम कर दी। पंचायत जोलसप्पड़ के गांव सनकर के बहत्तर वर्षीय डॉक्टर राजेंद्र कंवर 33 वर्षों के बाद स्वास्थ्य विभाग से और उनकी पत्नी कृष्णा कंवर शिक्षा विभाग से सेवानिवृत्त हुई थी। एक वर्ष पूर्व पत्नी का देहांत हुआ था। दोनों की इच्छा थी कि उनकी कोई संतान न होने के चलते वे अपनी चल अचल संपत्ति जो है सरकार के नाम वसीयत कर देंगे, क्योंकि उन्होंने सरकारी नौकरी के दौरान ही सब कुछ अर्जित किया है। डॉक्टर कंवर का जन्म 15 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को माता गुलाब देवी और पिता डॉक्टर अमर सिंह के घर गांव धनेटा में हुआ था। 1974 में एमबीबीएस की पढ़ाई इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज तत्कालीन समय में स्नोडेन अस्पताल शिमला से पूरी की। उसके उपरांत इंटर्नशिप पूरी करके 3 जनवरी 1977 को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भोरंज में बतौर चिकित्सक उन्होंने ज्वाइन किया। नौकरी के दौरान उन्होंने सेवा भाव के जज्बे से पदोन्नति को भी दरकिनार किया। डॉक्टर कंवर अभी भी प्रतिदिन सैकड़ों मरीजों के स्वास्थ्य की देखभाल कर रहे हैं। वो कांगू वाले डॉक्टर के नाम से और समाज सेवी की हैसियत से जाने जाते हैं।